नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में बात करेंगे कल की बाजार की। आज क्लोजिंग हुई अठारह छः सौ सैंतालीस पे। क्लोजिंग नेगेटिव है लेकिन कैंडल ग्रीन है क्योंकि हम नीचे खुले थे और नीचे से ऊपर आकर के बंद हुए हैं। अगर पॉइंट के टर्म्स में बात करें तो लगभग लगभग पचहत्तर पॉइंट नीचे निफ्टी क्लोज की है। अच्छी बात है या बुरी बात है? बुरी बात है क्योंकि हमें एक इंपॉर्टेंट लेवल था जो आपको बताए थे, उसके नीचे क्लोजिंग पाए हैं जो कि अच्छी बात नहीं है। दूसरी जो नेगेटिव बात हमारे सामने आई वो आई F I I D I S के डेटा से, क्योंकि दोनों की तरफ से ही बिकवाली की गई है, भले ही बिकवाली छोटी है लेकिन की दोनों की तरफ से गई है। ठीक है, बात करेंगे आगे। पहले लेवल्स देख लेते हैं। ये थे आज के लेवल्स। दो लेवल से बाज़ार का लगभग सामना हुआ। एक ये वाला लेवल था, आपको बताया गया था छः सौ अट्ठावन समथिंग, ठीक है, और एक यहाँ पर लेवल था छः पाँच सौ इक्यासी। इन दोनों ही लेवल से लगभग लगभग बाजार का सामना हुआ। ये इंपॉर्टेंट लेवल था, मैंने बोला था कि बाजार को इसके नीचे नहीं जाना चाहिए और बाजार इसके काफ़ी नीचे खुलती है, अगले सपोर्ट पे एक बार के लिए रुकती है, फिर वहाँ से ऊपर आने की कोशिश करती है। लेकिन ये लेवल जैसा कि अठारह छः सौ पचास को आज सम्मान मिला था, हमारे लेवल से थोड़ा सा पहले वो लेवल था, तो ये लेवल के नीचे ही बाजार रह गई और ये हमारे लिए एक अच्छी बात नहीं है। ठीक है, टेक्निकल चार्ट्स पे बाजार थोड़ी सी कमज़ोर हुई है। SGX nifty भी वही थोड़ी सी नेगेटिविटी का इशारा हमको दे रहा है, F I I D I भी थोड़ी सी नेगेटिविटी का इशारा दे रहे हैं, तो कोई बात नहीं यार, नेगेटिव डेज को भी हैंडल करना आना चाहिए। SGX nifty को देख लेते हैं, सात सौ दस, अठारह सात सौ दस के आसपास क्लोजिंग, एक्चुअली अभी ट्रेडिंग हो रही है। बात करेंगे अभी इस पर और आ, लास्ट डेटा भी देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें डिस्कस कर लेते हैं। पहले बी पी सी एल, यहाँ पर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल एक बताया गया था और उसके नीचे आपको सेल साइड का ट्रेड लेने के लिए बोला गया था। डबल I trader सेटअप हो, बीटा कैंडल ट्रेडिंग सेटअप हो, दोनों ही जगह पे आपको यहाँ पर परफेक्ट वाला ट्रेड मिला है। प्लस मैंने आपको लेवल भी बताया था क्यों लेना है सेल साइड का ट्रेड, वो आप समझ गए होंगे अगर आपने वीडियो देखी होगी। कौन सी नहीं बताऊंगा, जा करके देखो, मस्ट वॉच प्लेलिस्ट में है। खैर, यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला लेवल आपको बताया गया था, इसके नीचे ट्रेड लेने के लिए बोला गया था सेल साइड का, और उसके बाद देख लीजिए क्या हुआ, तीन सौ सैंतीस रुपये अस्सी पैसे और जो क्लोजिंग हुई है तीन सौ अट्ठाईस रुपये पचास पैसे। खैर, एक अच्छी बात, यहाँ पर वॉल्यूम क्यों बढ़ा है वो आप डिकोड करो और उससे क्या करना है वो आपको पता है। एक इंपॉर्टेंट डेटा डिस्कस करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे इंट्राडे स्टॉक्स पे। मुद्दा ये है, मुद्दा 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 जी, आफ्टर एम्स, अगर आपको ना पता हो तो बता दें कि एम्स की वेबसाइट हैक कर ली गई थी हैकर्स के द्वारा और वो वापस एक्सेस नहीं दे रहे थे और बहुत मेहनत की इंडिया ने, तब जा कर के वापस मिला है एक्सेस। हैकर्स ने अब जो टॉप मेडिकल बॉडी है, आई सी एम आर है, समथिंग समथिंग इसी तरीके का नाम है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, उसको 6000 बार अटेम्प्ट किया हैक करने के लिए आई सी एम आर की वेबसाइट को। ठीक है, sources added that 6000 hacking attempts were made on India's top medical body website on November 30। 30 नवंबर को 6000 बार हैकर्स ने अटेम्प्ट किया।
ठीक है, अब ये न्यूज़ मैं आपके साथ क्यों शेयर कर रहा हूँ, इसलिए शेयर कर रहा हूँ दोस्त कि भैया इंडिया की जो टॉप वेबसाइट्स हैं वो क्या पूरी तरीके से सुरक्षित हैं, आपको इस पे विचार करना पड़ेगा। बैंक वगैरह काफ़ी सुरक्षित रखते हैं, फायरवॉल वगैरह अपडेटेड रखते हैं। खैर फायरवॉल ही था जिसने बचा लिया किसको, आईसीएमआर की वेबसाइट को, नहीं तो एम्स जैसा हाल हो जाता। अब एम्स की वेबसाइट रुक गई, उसके बाद कितना बुरा हाल हुआ है आप जाकर के जब वो न्यूज़ पढ़ोगे आपको समझ में आएगा। और ये बात तब है, ये चीज़ें तब हो रही हैं जब India top IT talent produce करता है, टॉप आईटी टैलेंट, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंडिया का पूरा दबदबा होना चाहिए। लेकिन इंडिया किस कंसेप्ट पे काम कर रहा है, नौकर पैदा करने के कंसेप्ट पे काम कर रहा है। जी हाँ, हम बहुत ही अच्छे अच्छे नौकर पैदा करके भेज देते हैं विदेश और वो वहाँ जा कर के सेटल हो जाते हैं। जैसे कुछ बातें होती हैं ऐसे कि अभी कुछ कैंपस प्लेसमेंट वगैरह में कुछ बच्चों को चार करोड़ का पैकेज मिला, ठीक है। अब इस पर मीडिया, हरामखोर मीडिया इतना हो हल्ला मचा देगी कि शर्मा जी के लड़के को यार चार करोड़ का पैकेज मिल गया, गली के सारे लड़कों को वो यही ताना मारेंगे, भले ही सारी ज़िंदगी वो कमाई करके चार करोड़ ना इकट्ठा कर पाए हों, लेकिन बंदे को बोलेंगे तुझे चार करोड़ का पैकेज मिलना चाहिए था, तू ना नाकारा है, निकम्मा है, ठीक है। अब ये चार करोड़ का पैकेज मीडिया दिखाती है, ये हरामखोर मीडिया दिखाती है, लेकिन ये कभी नहीं बताएगी कि इस पर डेढ़ करोड़ का टैक्स भी लगता है, बचा हुआ ढाई करोड़। अब जिस तरीके से जिस जगह वो काम करने गया है वहाँ दस पंद्रह लाख रुपए महीने का ऐसे ही खर्चा हो जाता है सिंगल बंदे के ऊपर, ठीक है। तो लगभग डेढ़ करोड़ यहाँ पर चला गया, बचा एक करोड़। अब वो एक करोड़ इंडिया में बहुत ही नॉर्मल सी बात है, बहुत सारे लोग कमा रहे हैं, उस पर इतना हल्ला नहीं मचना चाहिए क्योंकि आप इस देश के सुपर टैलेंट थे, सुपर टैलेंट, और आप सिर्फ इतने में सिमट गए। खैर मैं ये नहीं कह रहा हूँ एक करोड़ रुपए कम होते हैं, कुछ इस तरीके की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि भाई साहब आप टॉप टैलेंट थे, आपको नौकरी पैदा करनी चाहिए थी, आपको नौकर नहीं बनना चाहिए था, ठीक है, आपको नौकर नहीं बनना चाहिए था। और जो दूसरी सबसे खतरनाक बात है वो ये कि हम जैसे टैक्स पेयर्स जब पैसा देते हैं तब भारत में सर, सरकारी संस्थान ऐसे स्टूडेंट्स पैदा करते हैं, और ये सरकारी स्टू-, सरकारी कॉलेजेस से निकले हुए स्टूडेंट्स, बड़े-बड़े अच्छे कॉलेजेस से निकले हुए स्टूडेंट विदेश में जाते हैं, वहाँ की कंपनियों में काम करते हैं, नौकर बनते हैं वहाँ के, और वहीं सेटल हो जाते हैं, वहाँ की क्या बोले ले लेते हैं ना, वहीं रहने लगते हैं ना, वहीं रहने लगते हैं, वहीं सेटल हो जाते हैं, काम खत्म। टैक्स भरा भारत का बंदा, ठीक है, कॉलेज था इंडिया का, टैलेंट था इंडिया का, और उपयोग कौन कर रहा है? कोई और। ये है सच्चाई। और इसी कारण कोई है जो छः छः हज़ार बार अटेम्प्ट कर ले रहा है हमारी वेबसाइट्स को, ठीक है, किसी की हिम्मत होनी चाहिए। भारत के पास वो आईटी टैलेंट है ना, मैं आपसे बोल रहा हूँ कि ये जिस देश की हैकर्स ने किया है उस देश के हैकर्स को मिनटों में जवाब दे सकते हैं, इंडियन टैलेंट में वो ताकत है और मीडिया हमको उनको हीरो बना करके दिखाती है। हमारे हीरोज़ की कभी बात नहीं होती, जो बेचारा चालीस हज़ार भी तनख्वाह नहीं पाता जब जब वो ज्वाइन करता है। मैं भारतीय सेना की बात कर रहा हूँ, पुलिस वालों की बात कर रहा हूँ, ये बेचारे कितनी मेहनत करते हैं और इनको चालीस हज़ार देने के लिए सरकार के पास पैसे नहीं हैं। और हम जैसे टैक्स पेयर्स, जब अच्छे अच्छे कॉलेजेस में हमारा टैक्स जाता है, वहाँ से जब बच्चे निकलते हैं उनको बता देंगे जाओ बेटा विदेश। मैं तो कहता हूँ रोक लगनी चाहिए इस चीज़ पे पूरी तरीके से। किसी को भी अगर भारत के कॉलेज में पढ़े हो तो भारत में पहले पंद्रह साल नौकरी करो, भारत की सेवा करो, भारत में रोजगार पैदा करो, तब यहाँ से बाहर जा सकते हो। शुरू के पंद्रह साल तो पूरी रोक होनी चाहिए। अगर मेरा बस चले तो मैं तो हमेशा के लिए बोल दूँ कि अगर भारत के संस्थान में पढ़ो तो यहीं आपको रह करके सेवा करनी है देश की, ठीक है। दूसरे देश की गुलामी नहीं बजानी है, हमने बहुत बहुत गुलामी झेली है, ठीक है। ये सब बातें हैं। बाकी आपके लिए ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट इसलिए है कि भाई साहब जब बड़ी-बड़ी वेबसाइट्स नहीं सुरक्षित हैं तो आप अपने आप को कैसे सुरक्षित मान लेते हो। अपने फ़ोन को, अपने डिवाइसेस को पूरी तरीके से सुरक्षित रखो। हाँ, अगर आप लैपटॉप वगैरह यूज़ कर रहे हो तो फायरवॉल बिल्कुल अपडेटेड रखा करो, अपने जो एंटीवायरस है उसको अच्छे से अपडेट करके रखा करो। बाकी आगे बढ़ने से पहले मेरा नौकर कह के किसी को आहत करने का बिल्कुल भी इरादा नहीं था। मैं आपसे पूरी तरीके से ये बात कह देना चाहता हूँ कि अगर आप भारत में हो, भारत की सेवा कर रहे हो, भारत के लिए टैक्सेस पे कर रहे हो, भारत की कंपनी के लिए काम कर रहे हो, तो आप उस कंपनी के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सदस्य हो और आपको मेरा सलाम है। अगर आप और किसी जगह पे अपना काम कर रहे हो तो आपको अच्छा वाला सलाम है, ठीक है। अगर आपके पास कुछ काबिलियत है तो अगर आप अपने देश की मदद करोगे ना, वो ज़्यादा बेटर है। कहीं और जा कर के बता दो मैं चार सौ करोड़ के पैकेज पे काम करता हूँ तो उस पर मैं क्या बोलूँ। खैर आई होप आप समझदारी दिखाओगे और मेरी किसी बात से आहत नहीं होगे, ठीक है। नौकर मैंने किसको बोला है? जो दूसरे देशों की जाकर के गुलामी करते हैं, चाहे वो चार करोड़ के पैकेज पे काम करें चाहे चालीस करोड़ के। हाँ, वहाँ जाकर के भी जिनसे भारत को प्यार होता है, जो भारत के बारे में सोचते हैं, जो वहाँ पर सेटल नहीं होना चाहते हैं, सिर्फ कुछ सीख करके वापस आना चाहते हैं, उनको मेरा अलग से सलाम है। खैर चलिए, सलाम बहुत हो गया। अभी बात करेंगे इंट्राडे स्टॉक्स की। बीपीसीएल के बाद, सॉरी, बीपीसीएल इंट्राडे स्टॉक नहीं रहेगा कल के लिए, कल रहेगा सन टीवी, पहला इंट्राडे स्टॉक 500 रेजिस्टेंस। इन केस छोटा सा गैप अप ये स्टॉक दिखाता है, फिर से गिरावट जारी हो सकती है। ध्यान रखना, लेवल्स पे फोकस करना, लेवल्स कैसे निकालते हैं, what is trading setup, video देखो। कोल इंडिया ये रहेगा आपके लिए दूसरा इंट्राडे स्टॉक और ये भी कमाल के लेवल पे खड़ा है। इधर साइड बढ़िया ट्रेड मिलेगा, पॉजिटिविटी झलक रही है, चार्ट पैटर्न बढ़िया लग रहा है। Let's hope for the best. अगर ये स्टॉक दो सौ इकतीस रुपये दस पैसे तोड़ देता है तो पॉजिटिव साइड का ट्रेड थोड़ा सा कतराइएगा या फिर बहुत नीचे खुला हो, ठीक है, एक डेढ़ दो परसेंट नीचे खुला हो तब, ठीक है। इन्फोसिस रहेगा आपके लिए तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट इंट्राडे स्टॉक, ध्यान रखिएगा। इस पर भी बात करते हैं लेवल्स की, उससे पहले थोड़ा सा SGX nifty देखेंगे। अठारह सात सौ ग्यारह अगर पॉइंट के टर्म्स में देखें तो लगभग इकतालीस पॉइंट, ठीक है, कोई बात नहीं, कुछ भी बुरा नहीं है यहाँ पर, सब कुछ नॉर्मल सा हो रहा है। आ, जिस तरीके से ग्लोबल मार्केट से इशारा है उस तरीके से ये ठीक ठाक ही ट्रेड कर रही है। चालीस पॉइंट नीचे लगभग खुल सकते हैं, इसलिए आपके लिए फिर से लेवल्स तो काम आएंगे। हाँ, बाकी लेवल्स की मैं अगर बात करूँ तो BANK NIFTY का आज शायद आपने एक लेवल देखा हो, ये लेवल के बारे में कल मैंने डिस्कशन किया था, तिरालीस एक सौ इक्यासी ये लेवल था और आप देख सकते हो किस तरीके से BANK NIFTY ने उस लेवल को सम्मान दिया है। खैर आज निफ्टी भी आपको कहीं फंसाया नहीं, कहीं फंसाया नहीं, हाँ पूरी तरीके से मदद नहीं कर पाया, और भी बेटर इन लेवल्स का सदुपयोग हो सकता था। चलिए नोट कीजिए, लेवल्स लिखे हुए हैं, ये आप देख सकते हो, अठारह छः सौ चार, पाँच सौ तिरसठ, चार सौ इक्यानवे, छः सौ उनचालीस, छः सौ छियासी, सात सौ तैंतीस, तिरालीस दो सौ बाईस, तीन सौ अस्सी, पाँच सौ पैंसठ, तिरालीस हज़ार पिचासी, बयालीस नौ सौ सतहत्तर और बयालीस आठ सौ नौ। ठीक है, आ, अपनी समझदारी दिखाइएगा लेवल्स को सेलेक्ट करने के लिए। अठारह सात सौ दस अभी क्लोजिंग, सॉरी ट्रेडिंग बयालीस पॉइंट नीचे हो रही है। एफ I D आज का डेटा मैंने आपके साथ डिस्कस कर ही लिया, तो अभी इस वक्त है आपसे विदा लेने का। जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। वीडियो देखने के लिए आपका आभार, मिलते हैं, नमस्कार।